हाँ जी, जय हिंद एवरीवन, मैं सुमित कुमार एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पे। रिसेंटली जब से ये वुमेन इन एनडीए वाली न्यूज आई है तब से एक डिमांड काफी बढ़ गई है कि sir all about NDA exam हमें जानना है, मतलब कि कैसे ये एग्जाम होता है, कितनी बार होता है, क्या सिलेबस होती है, क्या कट ऑफ होती है, ओवरऑल पूरा प्रोसेस क्या होता है ये हमें जानना है। ये डिमांड खास तौर से गर्ल्स की तरफ से रही है मेरे पास, और भी बहुत सारे बच्चे हैं जो कि अपनी तैयारी शुरू कर रहे हैं एनडीए की, उनके लिए भी this would be an important video. आपको एक एक चीज की नॉलेज इस वीडियो के थ्रू मिल जाएगी। मेरे हिसाब से कोई मेजर डाउट आपका नहीं रह जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद। आपको करना क्या है, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि मेरा मोटिवेशन बना रहे और मैं ऐसा बेहतरीन कंटेंट आपके लिए लगातार लाता रहूं। तो चलिए बात करते हैं एनडीए के बारे में। एनडीए भाई साहब सपनों की दुनिया है, मैं तो हमेशा से यही बोलता आया हूं, बिकॉज ये ट्वेल्थ के बाद सीधा आपको राजा बना दे रही है। भाई आपकी तीन साल अगर आपका सारा प्रोसेस ठीक रहा, इसके बाद रिटर्न प्लस में एसएसबी प्लस मेडिकल, उन पे आऊंगा मैं, तो आप तीन साल के लिए जाते हो अकेडमी जो कि है खड़कवासला पुणे में। वहां पे आपकी तीन साल की कॉमन ट्रेनिंग होती है, बेसिकली आपका कॉलेज होता है, राइट। प्लस में एक साल डिपेंडिंग अपॉन योर फोर्सेस, अगर आप मिलिट्री आपको मिली है, एयरफोर्स मिली है, नेवी आपको मिली है, उसके हिसाब से आप एक साल अलग अलग अकेडमीज में जाओगे। टोटल चार साल की आपकी ट्रेनिंग रहेगी। उस ट्रेनिंग के बाद you will be posted as officer जहां जहां भी आपको पोस्टिंग मिले। तो ये तो हो गया ये वाला प्रोसेस, मतलब आप समझ रहे हो, जैसे सीधा सत्रह साल का बंदा निकला है सपोज करो, तो इक्कीस साल में भाई साहब उसके अगर <laughs> आर्मी में तो कंधे पे सितारे हैं, सोसाइटी में इज्जत है, टोरा है, राइट। अब आते हैं इस पूरे प्रोसेस के बारे में कि how is this process. NDA exam बच्चे तीन स्टेप का प्रोसेस है। पहली बात तो यूपीएससी इस एग्जाम को हर साल दो बार कराती है, मतलब साल में दो बार होता है। एक बार होता है अप्रैल के टाइम पे, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है, एक बार होता है सितंबर के टाइम पे। इस बार से साइकिल थोड़ी सी चेंज होगी और ये नवंबर और अप्रैल कर दिया गया है, और प्रोबेबली अब अगली बार से यही नवंबर और अप्रैल वाला स्ट्रक्चर चलता रहेगा, बिकॉज एनडीए और सीडीएस एक साथ करा रही है यूपीएससी। तो भाई दो बार ये साल में पेपर होगा और कुछ भी हो जाए, मैं कह रहा हूं कि जमीन इधर से उधर हो जाए, आंधी आए, तूफान आए, कोरोना आए, साल में पेपर होगा मतलब होगा, सिंपल सी बात इतनी है, ठीक है जी। तो भाई साहब तीन स्टेप का पेपर है पूरा ये। पहला स्टेप है इसका रिटर्न, और इसका दूसरा स्टेप है बच्चे एसएसबी इंटरव्यू, और तीसरा स्टेप है मेडिकल। तीनों स्टेप्स की अपनी खुद की एक जर्नी है, ऐसे नहीं कि कुछ भी एकदम से हो जाएगा। Written exam में बात करूं मैं, written exam टोटल होता है 900 मार्क्स का बच्चा। अब क्या सिस्टम रहता है मैं इसको पूरा आपको समझाता हूं, पहले एक बार रिटर्न ही समझा देता हूं आपको कि पूरा written exam क्या है। टोटल 900 मार्क्स का बच्चे written exam होता है। 900 मार्क्स दो पार्ट्स में डिवाइड होते हैं, 300 एंड 600। ये होता है बच्चे पेपर वन, ये होता है पेपर टू। ये पेपर को बोलते हैं मैथ्स का पेपर और इस पेपर को बोलते हैं जनरल एबिलिटी टेस्ट यानी गेट का पेपर, जीएटी का पेपर, राइट। तो दो इंडिविजुअल पेपर होते हैं, ढाई ढाई घंटे के पेपर होते हैं। इसमें क्या होता है, अगर आप मैथ्स की बात करूं, पेपर वन की बात करूं, तीन सौ, तीन सौ मार्क्स, वन ट्वेंटी क्वेश्चंस होते हैं बच्चे, वन ट्वेंटी क्वेश्चंस होते हैं जो आपको ढाई घंटे में सोल्व करने होते हैं। अच्छा, यहाँ पे बात करूं मैं पेपर सेकंड की बात करूं तो बच्चे सिक्स हंड्रेड मार्क्स का पेपर होता है, वन फिफ्टी क्वेश्चंस होते हैं, हर क्वेश्चन चार मार्क्स का, टोटल छह सौ मार्क्स बनते हैं इसमें, ठीक है। दोनों पेपर में आपको जो पास होना होता है, कट ऑफ की जो बात करते हैं, आपको पेपर वन में इंडिविजुअली पास होना है, पेपर टू में इंडिविजुअली पास होना है, प्लस में ओवरऑल एक मेरिट आपकी बनेगी उसमें पास होना है। इंडिविजुअल जो कट ऑफ होती है ये पच्चीस से तीस परसेंट होती है बच्चे, यूपीएससी ने स्पेसिफिकली डिफाइन नहीं करी हुई, लेकिन पच्चीस से तीस परसेंट की कट ऑफ इंडिविजुअल, यानी आपको मिनिमम इतने परसेंट, पच्चीस परसेंट मान के चलो, मिनिमम पच्चीस परसेंट मार्क्स यहाँ पे आने चाहिए, मिनिमम पच्चीस परसेंट मार्क्स यहाँ पर आने चाहिए। अगर आपका मैथ का पेपर में पच्चीस परसेंट मार्क्स नहीं है तो आपका, अ, जीएटी का पेपर चेक नहीं होगा। तो दोनों में पहले इंडिविजुअली आपके मार्क्स आने चाहिए। लेकिन सपोज करो, मान लो आपने पच्चीस पच्चीस परसेंट मार्क्स ले लिए, उससे ज्यादा ले लिए, सपोज करो आपके सौ मार्क्स आए यहाँ पे और आपके आए दो सौ मार्क्स यहाँ पे, तो दोनों की इंडिविजुअल पच्चीस पच्चीस परसेंट वाला क्राइटेरिया कंप्लीट हो रहा है, टोटल मार्क्स आपके बन रहे हैं तीन सौ। लेकिन जरूरी नहीं है कि इस तीन सौ मार्क्स आने पे आपकी कट ऑफ क्लियर हो ही जाए, बिकॉज ये दोनों इंडिविजुअल कट ऑफ क्लियर होने के बाद एक अलग ओवरऑल कट ऑफ होती है बच्चे, वो कट ऑफ अप्रोक्सीमेटली साढ़े तीन सौ के आसपास रहती है पिछले कुछ सालों से, ठीक है। तो आपके मतलब ये दो भी होनी चाहिए, प्लस में ये कट ऑफ भी पार होने चाहिए। ये वेरी करती है तीन सौ पचास से तीन सौ साठ के बीच में, वो depending on paper on paper, ठीक है। आपकी जब ये तीनों सिस्टम पास हो जाएगा then you are written qualified. भाई आपको जब राजा बना रहे हैं तो इतना इजी प्रोसेस थोड़ी ना होगा <laughs> कि कुछ भी मतलब कोई भी पास कर देगा, नहीं, डिफिकल्ट है प्रोसेस, राइट। चलो ये तो हो गई आपकी ये वाली बात। अब बात करते हैं कि पेपर में पूछता क्या है। अगर हम मैथ्स की बात करें यार, मैथ्स वो प्योरली इलेवेंथ और ट्वेल्थ की जो आपकी एनसीईआरटी बेस्ड मैथ होती है वो पूछती है, थोड़ा सा ऊपर लेवल, मतलब ऐसा भी नहीं कह रहा कि आईआईटी का लेवल है, लेकिन ऐसा भी नहीं कि एनसीईआरटी का लेवल। अगर, अगर आपने एनसीईआरटी के बेसिक्स अच्छे से कर रखे हैं तो आप यहाँ पे ठीक ठाक स्कोर कर लोगे, दिक्कत नहीं आएगी। जो दूसरा पेपर होता है बच्चे जीएटी का, उसको मैं अगर आप ऐसे बोलूँ तो तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकता हूँ यार। एक होता है इंग्लिश, एक होता है जनरल स्टडीज या जीके बोल देते हैं, एक होता है साइंस वाला पेपर। इंग्लिश के पचास क्वेश्चन, जनरल स्टडीज के पचास क्वेश्चन, साइंस के पचास क्वेश्चन। इंग्लिश के, इंग्लिश के उसमें क्या आता है बच्चे, ये आपने जो इलेवन ट्वेल्थ में थ्योरी पढ़ी है वहां से नहीं आता है। इसमें क्या आता है, एक तो ग्रामर आती है, इसमें ग्रामर में रूल्स वगैरह ये जो सारी चीज आती है, प्लस में रीडिंग कॉम्प्रिहेंशंस आते हैं, प्लस में बच्चे वोकैब आती है। ये सब पोर्शन मिला के आपके दो सौ मार्क्स बनते हैं, पचास इंटू चार, दो सौ मार्क्स का पेपर आपका बनता है, ठीक है। ये अब जनरल स्टडीज आती है। जनरल स्टडीज में होता है हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, and current affairs, ये मिला के आपके 50 क्वेश्चंस आते हैं। 50 इंटू फोर, टू हंड्रेड मार्क्स का आपका पूरा सारा मामला तैयार हो जाता है। साइंस की बात करूं मैं अगर, साइंस में बच्चे फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी, ये तीनों सब्जेक्ट मिला के आपके 200 मार्क्स आते हैं, बिकॉज 50 क्वेश्चंस, 50 इंटू 4 बराबर में 200। तो दिस इज हाउ। अच्छा, कोई इंडिविजुअल कट ऑफ नाम की चीज नहीं है, ये एक बहुत ही बड़ा मिथ है। जीएटी में इंडिविजुअल कट ऑफ नहीं है, पेपर वन पेपर टू में इंडिविजुअल कट ऑफ आपको दोनों में अलग अलग पास होना, लेकिन ये जरूरी नहीं है आपको इंग्लिश में इंडिविजुअली पास होना है, जनरल साइंस में अलग से पास होना है, स्टडीज में अलग से पास होना है, नहीं, ऐसा नहीं है। आपको ओवरऑल आपकी कट ऑफ क्लियर होनी चाहिए 25 से 30% जो भी यूपीएससी टाइम टू टाइम डिसाइड करती है। I hope it is very clear now कि कौन कौन से सब्जेक्ट आपके पेपर में आ रहे हैं। जब ये चीज हो जाती है, आपका पेपर क्लियर हो गया, सपोज करो आपका, आपके मार्क्स आए 400 और आपका रिटर्न क्वालिफाई हो गया, तब आपको डेट चूज करने के लिए बोला जाता है फॉर एसएसबी। आपको एक विंडो दी जाती है, महीने भर की विंडो होती है। ये प्रोसेस लगभग रिटर्न एग्जाम के एक से डेढ़ महीने में रिजल्ट आता है और उसके दो महीने बाद का प्रोसेस है बच्चे एसएसबी का प्रोसेस। आपको एक विंडो दी जाएगी, भाई आप इससे इस डेट के बीच में अपनी एसएसबी की डेट सब सेलेक्ट कर लीजिए। एसएसबी का प्रोसेस ये बच्चे पांच दिन का कंप्लीट प्रोसेस होता है। इसमें दो स्टेप्स में है। पहला दिन होता है स्क्रीनिंग डे, ठीक है, मान लो डेढ़ सौ बच्चे बुलाए, डेढ़ सौ में से चालीस पचास या साठ बच्चे मैक्सिमम ही रहते हैं, बाकी बच्चों को पहले ही दिन आउट कर दिया जाता है। जो बच्चे स्क्रीन इन हो गए उसके बाद वो बच्चे नेक्स्ट चार दिन तक वहां पे रहेंगे। टोटल पांच दिन का प्रोसेस पूरा करेंगे। अगर उस पांच दिन के प्रोसेस में उनको अलग अलग स्टेप्स पे जज करा जाता है, जिसके लिए पूरी एक ऑल अबाउट एसएसबी सीरीज मेरे चैनल पे एग्जिस्ट करती है, वो आप देख सकते हो। पांच अलग अलग दिन पे उनको अलग अलग एक्टिविटीज से गुजरना होता है, सब कुछ सही रहा। इसमें जीडी होता है, इसमें फिजिकल टास्क होते हैं, इसमें ग्रुप इंटरव्यू होता है, सब कुछ इसमें होता है, ठीक है। अल्टीमेटली जब सब हो जाता है, मान लो पचास बच्चे स्क्रीनिंग हुए थे, पचास बच्चों का फाइनली, फाइनली पचास में से सपोज करो दस बच्चे रिकमेंड हो जाते हैं। जो बच्चे चालीस बच्चे बच गए पचास में से, उनको हम बोलेंगे कॉन्फ्रेंस आउट हो गए बच्चों, उनको हम बोलते हैं कॉन्फ्रेंस आउट हो गए। मतलब वो पांच दिन का प्रोसेस तो पूरा करेंगे, जो बच्चा पहले दिन इन हो गया वो पांच दिन वहीं पे है फिर, ठीक है। और जो फाइनली बच्चे रिकमेंड हो गए इनको हम बोलते हैं रिकमेंडेड कैंडिडेट्स। जो ये रिकमेंडेड कैंडिडेट्स होते हैं, फिर इनको बोला जाता है कि जी चलो आप मेडिकल करवा लो। अगर मेडिकल में सब कुछ as per their requirement fulfil हो रहा है, then the candidate is fit Candidate is fit for the academy. उसके बाद जब इतना सारा प्रोसेस हो जाता है, उसके बाद फाइनल एक निकलती है बच्चे मेरिट लिस्ट। ये प्रोसेस समझाते समझाते पहली वीडियो है इस टाइप की है जिसमें कंप्लीट प्रोसेस में एक वीडियो से एक वीडियो में बता रहा हूँ। प्रोसेस समझाते समझाते मुझे ऐसा लग रहा है यार कितनी मुश्किल प्रोसेस है ये तो। <laughs> मतलब इतने मतलब इतने सारे स्टेप से बच्चे को जज करा जा रहा है। वही बात है, जब चीज बच्चे कुछ वैल्यूएबल चीज जब मिलती है ना तो इतनी आसानी से नहीं मिलती, और अगर सबको मिलने लग गई तो इसकी वैल्यू कम हो जाएगी। सो दैट इज वाई इतने सारे स्टेजेस है। मतलब तभी एक उस जेंटलमैन कैडेट जो फाइनल रिकमेंड रिकमेंड हो रहा है और वहां तक पहुंच रहा है, तभी उसकी इतनी इज्जत है, तभी वो टोरा है सोसाइटी में, बिकॉज यार कितना कुछ उस बंदे ने देखा है, तब जाके finally he is into the academy. तो आपकी मेरिट लिस्ट निकल जाती है, उसके बेस पे रैंकिंग निकलती है और हम बोलते हैं जी ऑल इंडिया रैंक वन आया, टू आया, थ्री आया, टेन आया, जो भी हम। So this is the whole process of NDA. ऐसा चलता है। सेम प्रोसेस गर्ल्स के साथ भी फॉलो होने वाली है। Clear instruction and guidelines UPSC को भी देनी बाकी है, लेकिन यही प्रोसेस रहेगा। इसमें थोड़े बहुत जो चेंजेस होने हैं वो फिजिकल स्टैंडर्ड्स में चेंजेस होने हैं, बाकी इसके अलावा कुछ खास चेंज नहीं होना है, ठीक है। बिकॉज सीडीएस में तो ऑलरेडी लड़कियां दे रही हैं, तो वहां से हम ये बात पता लगा सकते हैं कि चीजें ठीक सेम ही है, ठीक है। तो ये सारा पूरा प्रोसेस है, मैंने इसमें हर एक बारीकी को कवर करा है। फिर भी आपके कुछ डाउट्स बच जाते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बताना, मैं जरूर इसको रिप्लाई कर दूंगा या वीडियो बना दूंगा। इसके अलावा मेरे एक चैनल पे प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट एग्जिस्ट कर रही है, that is NDA exam guidance. उसमें जो भी आप सोच सकते हो ना, पहले से वहां पे मैंने बना रखा है। पूरी एक ओवरऑल वीडियो नहीं बनाई थी, उस वीडियो को मैं आज बना रहा हूं ताकि आप लोगों को कोई कंफ्यूजन ना रह जाए। जो भी मतलब मेरा मोटिव यह है एनडीए एग्जाम के बारे में आपको कुछ भी जानना हो, आपके दिमाग में एक ही नाम आए, दैट इज Sumit Sir, ठीक है। तो सब्सक्राइब द चैनल एंड अपने यारों दोस्तों को शेयर करो। जल्दी मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में किसी बेहतरीन कॉन्सेप्ट के साथ। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।